हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप सबको कुछ इस टाइप का Navratri Special Photo Editing सिखाऊंगा, बिल्कुल इजी स्टेप्स में। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में समझाऊंगा कि कैसे आप सब कुछ इस टाइप का Navratri Special Photo Editing कर सकते हैं। सो उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो गाइज़, आपको कुछ इस टाइप का Navratri Special Editing करने के लिए आपको कुछ इस टाइप का बैकग्राउंड की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से ये वाले बैकग्राउंड को डाउनलोड कर सकते हैं। एंड डाउनलोड कर लेने के बाद गाइज़, ये वाले बैकग्राउंड को आपको PicsArt एप्लीकेशन में ओपन कर लेनी है। सो जस्ट मैं यहाँ से अपने बैकग्राउंड को PicsArt एप्लीकेशन में ओपन कर लिया हूँ। एंड ओपन करने के बाद गाइज़, आपको कुछ पीएनजी की ज़रूरत पड़ेगी। सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से सभी बैकग्राउंड एंड पीएनजी को डाउनलोड कर सकते हैं। सो सबसे पहले आपको यहाँ से ऐड फोटोज़ में जानी है एंड यहाँ से दुर्गा माता का आपको एक पीएनजी मिलेगा, जस्ट इसे आपको ऐड कर लेनी है। एंड गाइज, ऐड करने के बाद आप सब यहाँ से अपने अनुसार यहाँ से कुछ इस टाइप से जूम कर लीजिएगा एंड ऊपर के साइड में कुछ इस टाइप से फिट कर लीजिएगा। एंड साइड में आपको इरेजर का बटन दिखेगा, जस्ट आपको इरेजर वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से इरेजर का हार्डनेस 50 के आसपास रखनी है एंड साइज़ को 80 के आसपास करके एंड नीचे वाले पार्ट को कुछ इस टाइप से करके आपको इरेज कर लेनी है। सो मैं यहाँ से कुछ इस टाइप से कर रहा हूँ, आपको भी कुछ इस टाइप से इरेज करनी है। एंड इरेज करने के बाद गाइज आपको ऊपर से डन करनी है। एंड डन कर लेने के बाद गाइज आपको यहाँ से नीचे में ऑपोसिटी का आपको बटन दिखेगा, जस्ट ऑपोसिटी आपको 50 के आसपास करनी है एंड ऊपर से आपको डन कर लेनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज आपको जो भी पिक्चर को या जो भी मॉडल को आपको एडिट करनी है, जस्ट उसे आपको यहाँ से ऐड फोटो से ऐड कर लेनी है। सो जस्ट गाइज मैं यहाँ से अपने मॉडल को ऐड फोटोज़ में जाके ऐड कर लूँगा। एंड अभी आप सब देख सकते हैं गाइज, मैंने इसका ऑलरेडी बैकग्राउंड कट आउट करके रखा है। अगर आपको बैकग्राउंड कट आउट करने नहीं आता तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियोस बना के रखा है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से वो वाले वीडियो देख के सीख सकते हैं कैसे आप एच डी में बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। सबसे पहले गाइज आपको मॉडल को अपने हिसाब से यहाँ से सेट कर लेनी है। एंड मैं कुछ इस टाइप से यहाँ पे सेट कर लूँगा। एंड सेट करने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से ऊपर से आपको डन करनी होगी। सो जस्ट मैं कुछ इतना सेट करके एंड ऊपर से मैं डन कर लेता हूँ। एंड डन करने के बाद गाइज फिर से आपको ऐड फोटोज़ में जाना है एंड आपको एक रेड पट्टी का आपको पीएनजी मिल जाएगा, उसे आपको यहाँ से ऐड कर लेनी है। एंड इसको गाइज आपको एडजस्ट में क्लिक करके एंड रेड पट्टी का सैचुरेशन आप सब 100 कर लीजिएगा एंड ऊपर से आपको डन करनी है।
एंड पिक्चर को आपको आप सबको जूम करके एंड इसे माथे के ऊपर में कुछ इस टाइप से आपको फिट करनी है, जैसे मैं यहाँ से कर रहा हूँ। सो कुछ इस टाइप से करके मैं फिट कर लूँगा। एंड साइड में गाइज इरेजर का बटन दिखेगा, जस्ट इरेजर वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड साइज़ को छोटा एंड हार्डनेस को थोड़ा ज़्यादा करके एंड आपको कुछ इस टाइप से इरेज कर लेनी है ऊपर से, ताकि यहाँ से रियलिस्टिक दिखे। एंड इतना करने के बाद गाइज जो आपका कान वगैरह पे आ रहा है ये वाला पट्टी, इसे भी आप सब रिमूव करके एंड ऊपर से गाइज आप सब यहाँ से डन कर लीजिएगा। एंड एक बार और आपको ऊपर से डन करनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज एक और पीएनजी को आपको ऐड करनी है जो रेड स्मोक पीएनजी है। एंड इसे ऐड करने के बाद गाइज इसका ब्लेंडिंग मोड को आपको स्क्रीन करनी है। सो मैं इसे ब्लेंड पे क्लिक करके एंड स्क्रीन पे क्लिक कर दूंगा। एंड इसे आपको कुछ इस, इस टाइप में आपको नीचे में सेट कर लेनी है। एंड साइड में गाइज आपको लेयर का बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करके इसका डुप्लीकेट लेयर कर लेनी है। एंड डुप्लीकेट लेयर करने के बाद गाइज आपको इधर जो है राइट साइड में कुछ इस टाइप से ऐड करनी है एंड ऊपर से आपको डन करनी है। एंड डन करने के बाद गाइज एक और आपको नवरात्रि का आपको टेक्स्ट पीएनजी मिलेगा, इसे भी आप सब ऐड फोटो से ऐड कर लीजिएगा। एंड ये वाला टेक्स्ट पीएनजी आपको जिधर भी चाहिए आप सब अपने हिसाब से रख सकते हैं। सो ऊपर के साइड में मैं रखूँगा एंड इसका ऑप्सिटी में लगभग 80 के राउंड रखूँगा। एंड इतना करने के बाद मैं ऊपर से डन कर लूँगा। एंड गाइज अगर आपके पास आपका लोगो वगैरह है तो आप सब उसे ऐड फोटो से ऐड कर लीजिएगा। सो जस्ट मैं अपना लोगो को ऐड कर लूँगा। एंड गाइज अभी मैं यहाँ से अपने लोगो को ऐड कर लिया हूँ एंड इसे मैं छोटा करके ऊपर में ऐड कर लूँगा। अगर आपको लोगो एडिटिंग करनी नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियोस बना के अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से वो वाले वीडियो देख के आप लोगो एडिटिंग सीख सकते हैं। सो मैं ऊपर के साइड में कुछ यहाँ पे रख के एंड इसका ऑप्सिटी हल्का कम कर दूँगा। एंड इतना करने के बाद गाइस मैं ऊपर से डन कर लूँगा। एंड अभी आप सब देख सकते हैं हमारे यहाँ से पूरा तरीके से पिक्चर यहाँ से रेडी हो चुका है। मैं इसमें थोड़ा सा लाइट एडजस्टमेंट करूँगा। तो लाइट एडजस्टमेंट करने के लिए गाइज आपको यहाँ से टूल्स वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ से एडजस्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज आपको कॉन्ट्रास्ट को लगभग ट्वेंटी के आसपास ऐड करनी है एंड क्लैरिटी है इसे भी आपको थर्टी के आसपास ऐड करनी है एंड सैचुरेशन है इसे टेन के राउंड ऐड कर लेनी है। एंड यहाँ से हाईलाइट्स है, हाईलाइट्स को थर्टी परसेंट डिक्रीज करनी है एंड शैडो को आपको लगभग ट्वेंटी के आसपास इंक्रीज़ कर लेनी है। आप सब पिक्चर के हिसाब से शैडो और हाईलाइट्स को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर लीजिएगा।
एंड कुछ इतना कर लेने के बाद गाइज आपको ऊपर से डन कर लेनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर हमारा पिक्चर यहाँ से बिल्कुल रेडी हो चुका है। एंड जस्ट मैं यहाँ से ड्रॉ टूल में जाऊँगा एंड अपने पिक्चर को यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करके सेव कर लूँगा। सो गाइज़ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।